दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त केसरी प्रसाद और आप देख रहे हैं अनकट क्राइम Coverage. दोस्तों आज का जो एपिसोड एपिसोड है उसमें जो मैं आपके सच घटना बताने वाला हूं वो राजस्थान के बाड़मेर ज़िले की है। और राजस्थान के बाड़मेर ज़िले में जो ये इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि एक छोटी सी लड़की होती है जिसकी एज सिर्फ चौदह साल होती है। एक दिन इन गर्मियों के सीज़न में लगभग चार दिन पहले की बात है, लड़की के पेट में दर्द होता है बहुत तेज़ और ये दर्द बढ़ता ही जाता है। एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे बीतते जाते हैं, लेकिन उसके पेट के दर्द में कोई भी आराम नहीं मिलता है। लड़की बहुत कोशिश करती है कि उसको रिलीफ मिले, उसको आराम मिले, लेकिन उसको कोई भी रिलीफ नहीं मिलता है। फाइनली लड़की अपनी माँ को बोलती है, उसकी माँ जो है उसके पिताजी और उसके भाई को बोलती है कि इसको दवा दिलवा दो। उसके पिताजी और भाई ने बोला कि पास में जो है एक गवर्नमेंट hospital है, इसको वहाँ पे भेज दो और ये वहाँ से मेडिसिन ले लेगी, ठीक हो जाएगी। लड़की की माँ ने कहा कि ठीक है, मैं चलती हूँ, मैं तुम्हें मेडिसिन दिलवा देती हूँ। लेकिन उस लड़की ने कहा कि माँ, उस hospital में मैं नहीं जाऊँगी क्योंकि वो hospital जो है थोड़ा अकेले में पड़ता है और वहाँ पे किसी बड़े का होना ज़रूरी है। लेकिन माँ कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, एक अच्छा hospital अगर है तो चाहे वो अकेले में हो, चाहे वो भीड़ भाड़ वाली जगह पे हो, उसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और बहुत ही आश्वासन देने के बाद ये छोटी सी चौदह साल की नाबालिग लड़की जो है ये उस hospital में चली जाती है। और ये जो hospital होता है ये गुड़ा मालानी अस्पताल के नाम से जाना जाता है। ये गुड़ा मालानी एक जो एरिया है राजस्थान के बाड़मेर का, उस जगह पे ये hospital पड़ता है। जब बाप और भाई दोनों ने डिनाई कर दिया, माँ ने बोला कि ठीक है जाके hospital ले लो और सॉरी मेडिसिन ले लो। लड़की जाती है hospital में, पर्चा बनवाती है और पेट दर्द इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि लड़की चुपचाप एक बेंच पे वहाँ पे फ़ैन के नीचे बैठ जाती है। जब लड़की वहाँ पे बैठ जाती है, काफ़ी देर बाद वो नोटिस करती है कि एक लड़का बहुत ध्यान से उसे देख रहा था। उस लड़के का नाम था नासिर हुसैन। वो लड़का काफ़ी देर से देखते देखते थोड़ी देर के लिए वहाँ से गायब होता है और दोबारा से एक पाउच लेके आता है और पूछता है कि आपको क्या प्रॉब्लम है। लड़की कहती है कि मेरे पेट में बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, मैंने यहाँ पे पर्चा बनवा लिया है, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही है कि मैं उठ के डॉक्टर के पास जाऊँ और पर्चा बनवा मेडिसिन लूँ। ये जो नासिर हुसैन होता है ये बोलता है कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसी hospital में उस डॉक्टर का कंपाउंडर हूँ और यहाँ पे आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपको प्रॉपर मेडिसिन दे दूँगा और आप ठीक हो जाओगी। लड़की को विश्वास हो जाता है कि चलो कोई तो आया है उसकी हेल्प के लिए, कोई तो उसको सपोर्ट करेगा इस प्रॉब्लम में। फाइनली वो लड़का जो है जो पाउच लाता लाया था वो पाउच वहीं रख के जाता है, एक और मेडिसिन लाता है और थोड़ा सा पानी लाता है गिलास में। पानी में कुछ मिलाता है, पाउच का जो पाउडर होता है वो भी पानी में मिलाता है और उस लड़की को पिला देता है। कहता है कि ठीक है इसको पी लो, थोड़ी देर में तुम्हें आराम हो जाएगा।
जब ये लड़की उस पाउच को पानी में डाल के पी लेती है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट बीते होंगे, उस लड़की का सर चकराना शुरू हो जाता है और लड़की को ऐसा लगता है कि उसकी घबराहट बढ़ती जा रही है और वो ज़मीन पे गिरने ही वाली है। उसने अपने आप को संभालने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन वो अपने आप को संभाल नहीं पाई और फाइनली ज़मीन पे फेंट होके गिर गई। जब वो लड़की गिर जाती है तो नासिर हुसैन जो होता है, नासिर खान, उसने उस चौदह साल की लड़की को उठाया और उस लड़की को लेके वहाँ से जाने लग गया। बाहर गेट पे मेडिकल वाले जो शॉप होते हैं, मेडिकल शॉप का एक बंदा होता है, उसने टोका भी कि इस लड़की को कहाँ लेके जा रहे हो, कौन हो तुम? उस लड़के ने बोला कि ये लड़की मेरी बहन है और इसकी तबीयत थोड़ा ख़राब है, ये सो रही है, मैं इसको घर पे लेके जा रहा हूँ। आपको पता होगा कि ग्रामीण एरियाज़ में इतना ज़्यादा डाउट लोग नहीं करते हैं। फाइनली उस मेडिकल वाले ने भी, मेडिकल स्टोर वाले ने भी कोई डाउट नहीं किया, फर्दर क्वेश्चनिंग नहीं की और ये नासिर खान उस लड़की को लेके अपने किसी दोस्त के रूम पे चला जाता है और बेहोशी की हालत में नासिर खान ने इस लड़की के साथ दो बार बलात्कार किया। उसके बाद उसने अपने एक दोस्त को भी इनवाइट किया और अपने दोस्त के साथ मिलकर इन दोनों दोस्तों ने इस बेचारी नाबालिग लड़की के साथ बार बार बलात्कार किया। जब इस लड़की की आँख खुलती है तो ये देखती है कि ये एक अनजान जगह पे है जहाँ इसका जानने वाला कोई नहीं है। नासिर वहाँ नहीं था, उसका दोस्त भी वहाँ पे नहीं था। फाइनली लड़की ने एक बहुत कोशिश के बाद वहाँ पर रखे हुए एक चिमटे के सहारे से जो खिड़की का जो पिन होता है वो पिन को तोड़ा, खिड़की खिड़की को खोला और चिल्लाना शुरू किया। बाहर के लोग दौड़ते हुए अंदर आए, उन्होंने गेट को तोड़ा। इसके बाद लड़की को बाहर निकाला गया और लड़की ने बताया कि उसके साथ क्या हुआ है। फाइनली बाहर के लोगों ने लड़की को गाड़ी में बिठाया, पुलिस के पास ले गए और पुलिस ने लड़की के माँ बाप को फ़ोन किया। जब लड़की के माँ बाप वहाँ आए तो उन्होंने देखा कि उनकी बेटी इस समय एक अजीब सी सिचुएशन में है। उस लड़की ने अपने माँ बाप को सब कुछ बताया। फाइनली लड़की ने, लड़की के पिता ने, लड़की के माँ ने पुलिस में एफआईआर लॉन्च करवाई है और इस लड़के की या नासिर खान की जो है वो आ, खोज जारी है, लेकिन नासिर खान नासिर खान अभी भी वहाँ से फ़रार है, इसका कुछ पता नहीं चल सका है। आज तीन दिन गुजर गए हैं। आप लोग कमेंट करके बताइए, क्या इस तरीके का रवैया, क्या इस तरीके की अनसिक्योरिटी समाज में सही है? इसलिए आपके घर में भी अगर छोटी लड़कियां हैं, छोटी बच्चियां हैं, या फिर आपके घर में ऐसा कोई है जो मेंटली उतना स्ट्रांग नहीं है बाहर के एनवायरनमेंट में, उसको आप सपोर्ट करें, आप खुद लेके जाएं, किसी तीसरे आदमी के भरोसे कभी ना छोड़ें, क्योंकि परिवार आपका है, घर वाले आपके हैं, सुरक्षा आपको करनी है। आशा करता हूँ ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। ऐसे ही और भी रियल और फैक्ट घटनाओं के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Thank you so much for watching this video. Have a nice day. Bye bye. Good day.